नमस्कार, मैं हूं अवधेश राव और आप देख रहे हैं बवंडर इंडिया टीवी। मीरा भाईंदर में कुछ दिनों से कचरे को लेकर काफ़ी हलचल है। भाजपा और शिवसेना में एक मानव भिड़ंत सा हो गया है। शिवसेना के नेता जो शैलेश पांडे हैं और स्थानीय लोग हैं, उन्होंने मनपा के ऊपर और शहर के उप महापौर के ऊपर आरोप लगाया है। उनका कहना है कि कहीं ना कहीं यहाँ पे राजनीतिक के दबाव में यहाँ पे जो डंपिंग ग्राउंड बनाया जा रहा है, उस विषय को लेकर आज हमारे साथ में चर्चा करने के लिए शहर के उप महापौर हसमुख गेहलोत खुद मौजूद। आइए उनसे बात करते हैं, क्या कहना है उनका। सर, क्या कहना चाहेंगे डंपिंग ग्राउंड को लेके जो एक नया आपने आदेश पारित किया है दस हज़ार स्क्वायर फीट के जगह के?
सबसे पहले आपके माध्यम से और आपके सभी ऑडियंस को अवधेश जी आपको शुभकामनाएं देना चाहूँगा बवंडर के नए चैनल के लिए। और जो आरोप लगाए गए हैं कि इसके अंदर डंपिंग ग्राउंड, ये हंड्रेड परसेंट आरोप नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट विरोधियों की तरफ से लोगों को गुमराह करने की कोशिश है। मैं आपके माध्यम से लोगों को इतना कहना चाहूँगा कि आप गुमराह मत होइए, जानकारी पूरी लीजिए लीजिएगा। और ये आश्वस्त करता हूँ, कोई भी एक सोसाइटी, कोई भी एक सोसाइटी बिना जानकारी लिए किसी की बातों में ना आए, यही मैं आपसे निवेदन करूँगा। और इसके अंदर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो ये चैनल के माध्यम से आप मुझे जुड़ सकते हैं, डायरेक्ट संपर्क भी कर सकते हैं, मेरे कार्यालय से भी मिल सकते हैं। और ये भी आश्वस्त करता हूँ, सभी का समाधान करने की हम कोशिश करेंगे। अगर आपके माध्यम से ये भी कहना चाहूँगा, अगर कोई भी एक सोसाइटी इसके अंदर समाधान नहीं हो पाती है तो उनका मान सम्मान रखा जाएगा, उनका मान सम्मान के साथ में वहाँ पे कार्य आगे नहीं बढ़ेगा। ये मैं आपके माध्यम से लोगों को कहना चाहूँगा।
लोगों में एक सवाल सा उठ रहा है कि आखिर ये जो दिया गया है डंपिंग ग्राउंड का, ये मेकिंग द डिफरेंस, आखिर उसे क्यों दिया गया, उसे क्या फ़ायदा होने वाला है, और जो मनपा ने प्रस्ताव पारित किया है, मनपा को क्या फ़ायदा होने वाला है इससे?
अ, पहले तो मैं वापस से आपसे अनुरोध करूंगा, निवेदन करूंगा कि वो डंपिंग ग्राउंड नहीं है।
क्योंकि उसे अगर आप, मैं बार बार डंपिंग ग्राउंड क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पे यही बोला जा रहा है कि आज वहाँ पे रिसाइकलिंग के नाम पे वहाँ पे जो कचरा जमा होगा, कहीं ना कहीं वो डंपिंग ग्राउंड होगा, तो वहाँ पे जो उसकी बदबू आएगी तो वहाँ के रहवासियों को वहाँ पे काफ़ी परेशानी होगी। क्योंकि ऐसा मैं नहीं, ऐसा वहाँ के स्थानीय लोग कहते हैं, इसलिए मैंने बार बार उस चीज़ को दोहरा रहा हूँ।
अवधेश जी, मैं आपके माध्यम से वापस से फिर से कहना चाहूँगा, चाहे आप कह रहे हो या चाहे लोग कह रहे हो, वो लोगों को भी गुमराह किया गया है, आपके पत्रकार बंधुओं को भी गुमराह किया गया है। मैं आपसे भी निवेदन करूंगा कि इसकी जानकारी ले, वो डंपिंग ग्राउंड नहीं है। पहली बात तो ये रही, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सूखा आने वाला है या सूखा कचरा आने वाला है, जिसके अंदर हम प्लास्टिक की बात करें, धातु की बात करें, या फिर मेटल की बात करें, या कोई भी आ, क्या कहते हैं, लकड़े की बात करें, इसके अलावा वहाँ पे कुछ नहीं आएगा। और वो सिर्फ सेग्रीगेट वहाँ पे करेंगे। फिर आपने कहा है कि वहाँ पे रिसाइकल होने वाला है, तो मैं हंड्रेड परसेंट ये कह रहा हूँ कि वहाँ पे रिसाइकल नहीं होने वाला है। ना ही गीला कचरा आएगा, ना ही वो डंपिंग ग्राउंड बनेगा, ना ही वहाँ पे रिसाइकल होगा। वहाँ पे सेग्रीगेट होगा और बाद में उस पदार्थ को, उस धातु को, उस प्लास्टिक को, उसको टुकड़े किए जाएंगे और उसके बाद में रिसाइकल सेंटर भेजा जाएगा। उसके बाद में रिसाइकल सेंटर भेजा जाएगा, जो वहाँ पे रिसाइकल करके उसको उपयोग में चीज़ें लाई जाएगी। तो वहाँ पे ना कोई बदबू फैलेगी, ना कोई आ, क्या कहते हैं धुआं उठेगा और ऐसा कोई भी वहाँ पे होने वाला नहीं है। ये आपको आश्वस्त करना चाहूँगा।
मनपा को क्या फ़ायदा?
मनपा को इसमें अगर आप देखा जाओगे तो बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा। अगर हम फिलहाल अभी प्रायोजिक तत्वों पर एक कार्यक्रम करने जा रहे हैं तो जो भी यहाँ से सबसे ज़्यादा चार नंबर प्रभाग के अंदर ही गाड़ियाँ डंपिंग ग्राउंड में जाती हैं, जो यहाँ पे तीन से चार फेरे पर डे लगते हैं। अगर उसमें से अगर कुछ फेरे बचते हैं, सॉरी बचते हैं, तो वो फेरे के मनपा महानगर पालिका के जो अधिकारी है, जो इससे संबंधित अधिकारी है, उसका विश्लेषण करके भाई इतने फेरे बचते हैं तो कम से कम जो आरोग्य विभाग में जिसको काम दिया गया उनको छूट ले सकते हैं। मेरा मानना है ये तो छोटा सा फ़ायदा होगा, लेकिन अगर इसको भविष्य के तौर पे देखा जाए, आज की तारीख में कचरा, जो सूखा कचरा है वो जानवर खा रहे, उससे नुकसान हो रहा है। और आने वाले अगर इसी तरीके से हमने इस पर रोकथाम नहीं की तो आप मान के चलिए कि आने वाले पंद्रह बीस वर्षों के बाद एक सूखा कचरा इंसान को भी नुकसानदायक पहुंचाएगा। अब फ़ायदा ये होगा कि आज ये प्रायोजिक तौर पर जो हम कार्यक्रम करने जा रहे हैं, अगर ये सक्सेस होता है, यानी इसको यश मिलता है, तो आप सोचिए मीरा भाईंदर के अंदर फिर ये जगह नहीं रखेगी, इसके अलावा फिर अलग जगह रखी जाएगी क्योंकि बड़ी जगह की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसमें महानगर पालिका को आर्थिक फ़ायदा भी हो सकता है। और जब आर्थिक फ़ायदा होगा तो दो प्रकार के फ़ायदे हो सकते हैं शहर के लिए, या तो विकास कार्यक्रम में पैसे लगाए जाए या तो टैक्स के माध्यम के अंदर लोगों को छूट दी जाए।
एक सवाल और उठता है कि लोगों का ऐसा मानना है कि वहाँ पे जो जगह है वो वो स्कूल की जगह है आरजी।
पहला मैं आपके माध्यम से हंड्रेड परसेंट स्कूल की रिजर्वेशन है। पहला मुझे ये आपसे सवाल करना है, विषय क्या है, विषय वो प्रकल्प होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए और क्यों नहीं होना चाहिए। स्कूल रिजर्वेशन जो है वो भी लोगों ने भ्रमित करने के लिए लोगों के कान में डाली। स्कूल रिजर्वेशन वो एक लाख बीस हज़ार स्क्वायर फुट है। कितना है?
एक लाख बीस
एक लाख बीस हज़ार स्क्वायर फुट है। उसमें सत्तर प्रतिशत किवा या उसके आसपास महानगर पालिका के ताबे में आई है, बराबर है। यानी अगर एक लाख बीस हज़ार के अंदर सत्तर प्रतिशत के आसपास पकड़ो तो कुछ चौरासी हज़ार फुट होते हैं, वो छत्तीस हज़ार फुट अभी भी बाकी है। तो वहाँ पे स्कूल रिजर्वेशन है और स्कूल रिजर्वेशन ही बनेगा, आज नहीं तो कल। और स्कूल रिजर्वेशन बनाने वाले दो जन ही है, एक तो महानगर पालिका बनाएगी या फिर कोई व्यक्तिगत विकासक बनाएगा। अब वो कौन बनाएगा, कैसे बनाएगा, उस तब की बात है। लेकिन मैं आपको माध्यम से एक लोगों को बताना चाहूँगा, वहाँ पे स्कूल रिजर्वेशन ही है। स्कूल रिजर्वेशन के अलावा वहाँ पे कुछ होने वाला ना नहीं है और ना ही उसके अंदर कोई चेंजेस के लिए कोई बात हुई है और ना ही फिलहाल हम करेंगे।
और जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पे स्कूल की जब बात है तो इनका ऐसा मानना था कि मनपा के पास अगर 100 परसेंट जो जगह है अगर आएगा उसके बाद ही स्कूल बनेगा, लेकिन अभी तक उनके ताबे 84 आया, जिसमें से उन्होंने दस हज़ार स्क्वायर फीट उनको जगह दिया है बनाने के लिए। और इनका और ये मानना है कि वहाँ पे डंपिंग ग्राउंड नहीं, वहाँ पे रिसाइकलिंग भी नहीं होने वाला है, वहाँ केवल कचरा, सूखा कचरा आएगा, वहाँ से ले जाके रिसाइकलिंग कहीं और किया जाएगा। और मैं एक बात पूछना चाहूँगा सर कि जो शैलेश पांडे उन्होंने कहा अगर वहाँ पे ये चीज़ बनेगी तो आत्मदाह की कुछ बात कही है,
बहुत ही अच्छा सवाल है अवधेश जी। मैंने कहा कि वो इंसान लोगों को गुमराह कर रहा है और रही बात ईश्वर ने अच्छा सा जीवन दिया है, मैं उनसे अनुरोध करूंगा अच्छे काम के लिए, देश की सेवा के लिए यूज़ करें। आप जो ये करने जा रहे हो आपको भी भली भांति जानते हो कि ये होने वाला नहीं है और इसके लिए होने वाला नहीं है। अवधेश जी, मैं आपके माध्यम से लोगों को बताना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के लोक प्रतिनिधि ने ये जो ठहराव रखा है उसके अंदर सरासर खुले आम शब्दों में लिखा गया है कि ये प्रकल्प शुरू करने से पहले, मैं वापस से कह रहा हूँ, ये प्रकल्प शुरू करने से पहले स्थानिक रहवासी और स्थानिक लोक प्रतिनिधि को विश्वास में लिया जाए। जब ये बात हमने पहले ही कह दी है तो वो बात आ ही नहीं रही है, तो बात आएगी कहाँ से? तो वो चतुर इंसान है, बुद्धिजीवी है वो, उनको पता है ये होने वाला ही नहीं है तो मुझे करना ही नहीं है। बस अपना उल्लू साधने के लिए लोगों को गुमराह करके आने वाले चुनाव को मद्देनजर रखते हुए, मैं तो ये भी कहूँगा कि
यानी इसे आप मानते हो कि चुनावी स्टंट है उनका?
हंड्रेड परसेंट अगर मैं शिवसेना का अगर कोई पदाधिकारी बड़ा होता तो मैं कहता था कि हंड्रेड परसेंट इस तरीके से ऐसी कोई हरकत मत करना कि जिससे शिवसेना को नुकसान पहुंचे। ये लोगों के हित के लिए कार्य हो रहा है, वो पा-, पार्टी के नेता को भी गुमराह कर रहे हो, लोगों को भी गुमराह कर रहे हैं, और मैं तो ये भी कहूँगा कि उन्होंने पत्रकार बंधु को भी गुमराह किया है।
आपने एक बात कही थी अगर देखा जाए तो कि अगर वहाँ की जो रहवासी हैं या कोई सोसाइटी अगर आपको इस चीज़ का कंप्लेन करती है तो उसके लिए आप क्या करने वाले हैं?
मैंने पहले ही कहा है, वापस से मैं दोहरा रहा हूँ, उसमें हमने लाइन लिखी हुई है प्रस्ताव के अंदर और ठहराव के अंदर कि स्थानिक रहवासी और लोक प्रतिनिधि को, अब स्थानिक रहवासी तो मैं इंडिविजुअल तो जा नहीं सकता, कंप्लेंट रहेगी तो किसकी रहेगी, वहाँ पे कंप्लेंट रहेगी तो सोसाइटी की रहेगी। तो मैं आपसे वादा करता हूँ, आपके माध्यम से वापस से कहना चाहूँगा कि अगर कोई भी एक सोसाइटी, कोई भी अगर एक सोसाइटी इस विषय को पूरी तरह से एक्सेप्ट नहीं करती है या इसको समर्थन नहीं देती है, तो मैं वादा करता हूँ कि वहाँ पर वो प्रकल्प नहीं होगा।
और जैसे कि आप
लेकिन, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा, अब ये आरोप जब लगाए हैं उन्होंने, तो मेरी इच्छा है तहे दिल से कि मैं हर सोसाइटी में मैं जाऊँ, हर सोसाइटी के पास मैं पहुँचूँ और सच सामने रखूँ। फिर जो भी सोसाइटी डिसीजन लेंगी या जो भी, अ, वहाँ के लोग डिसीजन लेंगे, उनका हुक्म सर आंखों पर मैं मानूंगा। लेकिन मेरी अभी इच्छा ये है कि मैं सोसाइटी सोसाइटी पहुँचूँ, लोगों तक पहुँचूँ और हकीकत सामने रखूँ। और एक बार के लिए उन्होंने जो दुष्प्रचार किया है, लोगों को जो गुमराह किया है, मीडिया को जो गुमराह किया, वो हकीकत सामने आनी चाहिए, ये मेरा भी मानना है। और लोगों का भी ये हक बनता है कि उसका वो जो फ़ायदा लेना चाहता है, कम से कम उनकी भी आंखें खुले कि इस इंसान ने उनके साथ में क्या हरकतें की है।
और जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पे हसमुख गेहलोत का ऐसा मानना है कि उनके पास कोई चीज़ करने, काम करने के लिए नहीं है, तो वे झूठे झूठे आरोप लगा रहे हैं और वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उन्हें भी गुमराह किया जा रहा है। और उन्होंने एक चैलेंज के साथ एक दावा भी किया कि अगर कोई भी सोसाइटी, अगर कोई भी एक सोसाइटी कंप्लेन करती है कि इसकी बदबू आती है या इस चीज़ से हमें ये चीज़ हानिकारक है, तो वो प्रकल्प मैं ऑन the spot बंद कर दूंगा। उनका एक और भी उनके ऊपर आरोप है कि वो जो गंदी राजनीति कर रहे हैं, लोगों को एक भ्रमित कर रहे हैं, यहाँ तक कि पत्रकारों को बुला के भ्रमित कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं सरासर ये गलत है। ये केवल पॉलिटिक स्टैंड है, क्योंकि इलेक्शन नज़दीक आ गया है, इन्हें मीडिया के सामने रहना है, लोगों के सामने आना है। इनके पास कुछ काम तो है नहीं कि कुछ शहर के लिए कुछ काम किया जाए, बस लोगों को नज़र गड़ाए बैठे हैं कि लोगों को भ्रमित किस प्रकार किया जाए। सर, एक लास्ट सवाल यह है कि आम जनता के लिए या कहें मीरा भाईंदर की जो जनता है उन्हें आप क्या संदेश देना चाहेंगे इस विषय को लेके?
इस विषय को लेकर हाथ जोड़ के सभी से मेरा ये निवेदन रहेगा कि जानकारी पूरी तरह से ले, लोगों की बातों में ना आए, गुमराह ना हो। और कोई भी इस विषय को लेकर आपके सवाल है, हम भी कोशिश कर रहे हैं कि आप तक हम पहुँचे, एक जागरूकता अभियान करें ताकि इस विषय को पूरी तरह से स्पष्टीकरण हो, सच्चाई सामने आए और उसके बाद में जो भी निर्णय आपको लेना है, आपका निर्णय सर आंखों पर रहेगा, ये मैं वादा करता हूँ।
जैसे कि आपने देखा, इनका ऐसा मानना है कि जैसे उन्होंने आरोप लगाया है तो ये खुद सोसाइटी जाएंगे और उनसे बात करेंगे, उनसे मुलाकात करेंगे, उनकी समस्याओं को जानेंगे। अगर कुछ दिक्कत हुआ, ये जो उन्होंने प्रकल्प शुरू अभी तक किया नहीं है, अभी तो आदेश पारित हुआ है, अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ तो ये ऑन the spot बंद कर देंगे। और लोगों से उन्होंने आह्वान किया है कि लोगों के कहने पर आप भ्रमित ना होइए। अब ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि मेकिंग the difference जो एनजीओ है वहाँ पे जो प्रकल्प शुरू करने जा रहा है ये हो पाता है या नहीं हो पाता। लेकिन मुझे एक बात याद आ गई कि हमारे मित्र हैं धीरज मिश्रा जी, उन्होंने कहा था कि शहर हो चाहे भारत हो, कचरा तीन प्रकार के होते हैं, एक तो सूखा, एक ओला, सूखा गीला और तीसरा दिमाग का कचरा। वो तो रिसाइकलिंग होगा नहीं, वो कैसे अब होगा? उनकी बात याद आ गई, इसलिए हम आपको कहा। बॉम्बे इंडिया के लिए अवधेश राय की रिपोर्ट।